नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION News और मैं हूं आपके साथ कुमार हर्ष। आपको बता दें कि परिवहन विभाग के द्वारा लगातार हर एक चौक चौराहों पर सर्च अभियान चलाया जा रहा है। इस दौरान चेकिंग अभियान के द्वारा कई बाइकों को व कई वाहन को रोककर उनसे जुर्माने भी वसूल किए जा रहे हैं। आपको बता दें कि पटना, जो कि बिहार की राजधानी है, इसके अलावे बिहार के हर एक जिला के हर एक प्रखंड मुख्यालय में भी लगातार सरकार के दिशा निर्देश में चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। आपको बता दें कि पटना के पटना म्यूजियम के पास चेकिंग अभियान के दौरान कई लोगों से जुर्माने भी वसूल किए गए। इस दौरान कई लोगों को यातायात में खड़े पुलिसकर्मियों ने रोका और जुर्माने भी वसूल किए। इस दौरान लोगों से बात बात में झड़प भी हो गई। आपको बता दें कि एक व्यक्ति जिनसे जुर्माने वसूल किए जा रहे थे, पुलिस कर्मियों के साथ वहां पर ट्रैफिक पुलिस जो थे उनके साथ बदतमीजी किया गया और अपने पोस्ट का वहां पर अपने ओहदे का इस्तेमाल कर उन्होंने उनके तबादले की बात कही, जिससे पुलिस कर्मियों की भी इज्जत पर आ, बना गई और वो जो है वो उससे आपसी वाद विवाद में झड़प हो गई और वो लोग फाइन को लेकर ये कहने लगे कि मैनेजमेंट कर लेते, जिसको लेकर हमारे मीडिया कर्मी जब वहां पे पहुंचे तो देखिए उन्होंने क्या कुछ देखा।
कर रहे हैं बताइए अभी रसीद दिए हैं एक हजार का।
देखिए, मैंने एक हजार का फाइन कटाया
आप क्या बोल रहे हैं? मैनेज कर लीजिए।
दे रहे हैं दे रहे हैं।
मैंने ना ना देखिए मैं भी बात सुनिए
ये खुद बोल रहे थे। सर, रोज आते हैं यहाँ, गलत
गलत बोल रहे हैं, आरोप लगा रहे हैं। और आरोप लगाना होता बॉस तो हम फाइन कटाते।
हम पहले रसीद लीजिए,
काटे हैं आप कटवाए हैं। हम जमा किए हैं ना।
अरे आपका भी जवानी भरा, आपको पहले से माइनस माइनस पड़ा, हमारा माइनस नहीं होता है।
हेलो सुनिए सुनिए। हेलो सर, लीजिए बात करिए। देखिए
ये तो पूरा बिहारे में चल रहा है, बात कीजिए, बात कीजिए, गहरा गहरा से बात करियो।
कौन है नंबर जरा बता दीजिए। हाँ हेलो,
बात करके नंबर बताइए।
तो आपने देखा कि परिवहन विभाग के दिशा निर्देश में चलाए जा रहे चेकिंग अभियान के दौरान किस प्रकार लोगों से जुर्माने वसूल किए जा रहे हैं और जो लोग अपने ओहदे का इस्तेमाल करने के बाद पुलिस कर्मियों से ही ये कह रहे हैं कि आपका तबादला करवा देंगे या फिर हम इस पोस्ट से आते हैं, हम सरकारी अधिकारी, हमसे जुर्माने न वसूल किए जाएं, तो उनसे भी चालान वसूली की जा रही है। जबकि ये परिवहन विभाग का सख्त निर्देश है कि व्यक्ति कोई भी हो, व्यक्ति विशेष कोई भी हो, ये अहमियत नहीं रखता, बल्कि राज्य सरकार के दिशा निर्देश में यदि चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है तो इस दौरान सभी लोगों को एक समान हक से देखा जाए। आगे की खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और तमाम अपडेट के लिए देखते रहे NATION News. धन्यवाद।